जय श्री राम मित्रों, कैसे हैं आप सब? मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप सब संपूर्ण रूप से स्वस्थ और सुखद होंगे। मित्रों, मैं आज आपको जीवन में सफलता कैसे पाएं और जीवन को सफल कैसे बनाएं सीरीज का पार्ट 3 बताने वाला हूं। मित्रों, मुझे आशा है कि आप पार्ट 1 और पार्ट 2 देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे होंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दिया हूं, आप जाकर उस वीडियो को जरूर देखना। यह वीडियो नहीं है, इस वीडियो में जीवन को बदल देने की क्षमता है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप इन 5 वीडियो को देख लिए और समझकर अपने जीवन में इसका प्रयोग किए तो निश्चित ही आपके जीवन में चमत्कारी बदलाव आएंगे। मित्रों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा लो, ताकि कोई भी जीवन से जुड़ी नई जानकारी लेकर आऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मित्रों, आइए हम शुरू करते हैं पार्ट 3। हमने पार्ट 2 में दो महत्वपूर्ण बातें बताई थी, जिसमें के बारे में डिटेल से मैंने उसमें चर्चा किया हूं। आप उस वीडियो को देखना, आपको समझ में आएगा। उसका विषय था, जो नंबर 1 था, किसी भी चीज से ज्यादा उम्मीद मत रखना, और दूसरा पॉइंट था, किसी काम में बार-बार फेल होने से डरो मत। इसका डिटेल में चर्चा हुआ है, डिटेल में मैं बताया हूं, आप उस वीडियो को देखना, आपको समझ में आ जाएगा। मित्रों, यह वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन जीवन से बड़ी नहीं हो सकती, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखना, नहीं तो कहीं कुछ बातें आपको स्किप हो जाएगी और वीडियो का कंटेंट आपको समझ में नहीं आएगा। आइए हम शुरू करते हैं पार्ट 3। मित्रों, आदमी जीवन में गलतियां कर देता है। गलती करना इंसानी फितरत होती है, इसलिए आप गलती करके खुद को कभी अपने आप को मत कोसना। क्या आप गलती हो जाने पर खुद को कोसते हैं? यदि हाँ, तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। इस गलती का परिणाम यह है कि आपका पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा। अब आप कहोगे कि वो कैसे? तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि गलती करना इंसानी फितरत होती है। जो कभी गलती नहीं करता वो जीवन में कभी कुछ नया नहीं सीखता। इसलिए आप गलती होने पर खुद को कोसने के बजाय आप अपनी गलती से सीख लेकर अपने जीवन को एक नई दिशा देने का प्रयास करें। आपका जीवन नए-नए अनुभवों के साथ आगे बढ़ेगा और आप जीवन के हर क्षेत्र में सफल होंगे। जरूरत से ज्यादा, दूसरे नंबर याद रखना, आप जरूरत से ज्यादा मत बोलना। कभी भी आप जरूरत से ज्यादा मत बोलना। कुछ लोगों की आदत होती है कि बिना मतलब का बात करके अपनी एनर्जी को बर्बाद करते रहते हैं।
जिससे उनके जीवन में या समाज के लिए फायदेमंद नहीं होता है, लेकिन फिर भी वह इसमें अपना सारा एनर्जी बर्बाद करते रहते हैं। कभी-कभी हम इतने नासमझ हो जाते हैं कि हम ऐसी ऐसी चीजों पर अपना समय और ऊर्जा बर्बाद करने लगते हैं जिस पर हमारा कोई हक नहीं होता और हमारी नियंत्रण से बाहर होता है। अब आप सोचिए, यदि इसी तरह से फिजूल चीजों पर अपना समय और ऊर्जा बर्बाद करेंगे तो क्या आप सफल हो पाएंगे? नहीं ना। इसलिए आज आप यह संकल्प लें कि आप उन चीजों पर अपना समय और ऊर्जा बर्बाद नहीं करेंगे जो आपके हक में ना हो और आपके नियंत्रण से बाहर हो। आप अपना समय और ऊर्जा उस चीज को करने में लगाएंगे जो आपके लक्ष्य तक पहुंचाने में आपका मदद करे। मित्रों, जीवन में सुनो सबकी और करो अपने मन की। इस धरती पर राय और बुद्धि देने वालों की कमी नहीं है। आपको कदम कदम पर सिखाने वाले मिल जाएंगे, पर मेरी इस बात को याद रखना, वे जब भी आपको कोई राय देंगे तो ऐसा नहीं है कि उनकी राय सही हो, इसलिए आप उनकी सुने पर करे वही जो आपका मन कहे, वरना बाद में आपको इस बात का पछतावा होगा कि काश मैंने अपने मन की सुनी होती तो ऐसा नहीं हुआ होता। मैं यह नहीं कहता कि आप किसी की सुने ही ना, आप उन्हीं लोगों को ध्यान से सुने जो उस क्षेत्र में सफलता पाए हैं जिस क्षेत्र में आप सफल होना चाहते हैं, क्योंकि जब कोई सफल व्यक्ति आपको कुछ सुनाएगा तो उसकी बातों में सच्चाई और स्पष्टता होगी जिसकी आपको सफल होने के लिए जीवन में जरूरत पड़ेगा। मित्रों, आप से भी मेरे से भी बहुत बार जीवन में होता है कि गलतियां हम खुद करते हैं और दूसरों को कोसते रहते हैं। दूसरों को कोसते कोसते कहीं ऐसा तो नहीं कि खुद पे अपने खंजर घोप रहे हैं। हाँ, यह अजीब है, शायद सबसे ज्यादा अजीब कि आप खुद से ज्यादा उस व्यक्ति को वक्त देते हैं जिसके बारे में आपको लगता है कि उनसे आपको दर्द, उसने आपको दर्द दिया है या फिर लगातार तकलीफें देता रहता है। पूछिए खुद के लिए, आप अहम है या आपका बनाया हुआ वह दुश्मन। मित्रों, अक्सर आपको अपने आप से बातें करना चाहिए, जब तब जब नाराज होता होते हो और तब जब खुश होते हो। यकीन नहीं मानेंगे, लेकिन मनोवैज्ञानिक भी इसे सेल्फ टॉक को सेहत के लिए एक असरदार चिकित्सक बताया है कि ऑटो सजेशन यानी खुद को सलाह देना, प्रेरित करना। पूर्व अमेरिकन प्रेसिडेंट ओबामा का बार बार वी कैन वी कैन कहना सेल्फ टॉक ही था, तो था।
भारतीय, भारत में भी कहावतें हैं कि करत करत अभ्यास से जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात है सिल पर पड़त निशान। मतलब बार बार किसी बात को दोहराने से उसका असर आपके जीवन पर तो पड़ता ही है, लेकिन यही सेल्फ टॉक अगर नकारात्मक हो जाए तो अभिशाप बनकर आपके मस्तिष्क की नसों के भीतर जहर की तरह फैल जाती है। मसलन अतीत में ये किसी से भी मिला धोखा, अपने पार्टनर से गुस्सा खुलेआम जाहिर न करना, लेकिन अंदर ही अंदर उसे कोसना। बॉस, हाँ, इससे बेहतर उदाहरण कहीं नहीं मिलेगा। अस्सी फीसदी लोग बॉस को मन ही मन गालियां देते रहते हैं। दरअसल हम अपने बॉस की मजबूरियों को तब तक नहीं समझ सकते जब तक खुद बॉस न बन जाएं। खैर, हम बात कर रहे थे नेगेटिव सेल्फ टॉक की। आप यूं समझे, खुद से ताकतवर व्यक्ति से अगर हम लड़ नहीं सकते तो उसे मन ही मन कोसना शुरू कर देते हैं। दिन रात सोते जागते उठते बैठते बस आपका दिमाग कोसने की प्रक्रिया में लगा रहता है। ऐसी परिस्थितियों में पॉजिटिव सेल्फ टॉक या फिर ऑटो सजेशन आपके जीवन की प्रेरणा बन सकती है, तो दूसरी तरफ नेगेटिव सेल्फ टॉक आपके व्यक्तित्व के लिए धीमे जहर की तरह साबित हो सकता है। लीडरशिप पर सैकड़ों शोध हुए और उनमें जो एक बात निकली वह कि बोझिल विचार से दबा हुआ व्यक्ति किसी को प्रभावित नहीं कर सकता। सफल व्यक्ति पर ही हजारों शोध हुए, उसमें तो खास तौर पर यह बात उभर कर आई कि रात गई बात गई, वे केवल अपनी तरक्की अपने मकसद के बारे में सोचते हैं। किसने कब क्यों क्या कहा, इस पर वे सिर्फ मौका आने पर ही सोचते हैं। बड़े-बड़े सफल व्यक्ति ये कहते हैं कि आप अपना ध्यान खुद की तरफ मोड़िए, सकारात्मकता की तरफ मोड़िए। कब तक खुद को दर्द भरे गीत सुनाते रहेंगे, कब तक दूसरों को कोस कोस कर खुद पर दया खाते रहेंगे। कुछ सफल और जानकार लोग इस नेगेटिव सेल्फ टॉक के नुकसान के बारे में ही नहीं बताते, बल्कि इससे छुटकारा पाने के उपाय भी बताते हैं। मित्रों, आइए हम उस उपाय के भी बारे में जानते हैं। सबसे पहला जो इस उपाय है कि इस जहरीली सोच की के प्रति जागरूक होना। आप अपनी जहरीली सोच जो हमारे अंदर नेगेटिव थॉट चलते हैं, इसके प्रति हमें जागरूक होना चाहिए। सबसे पहले एक सूची बनाएं खुद से की की जाने वाली नकारात्मक बातों की, कि हम पूरे दिन में कितनी नकारात्मक बातें करते हैं, इसका एक लिस्ट बनाएं। उसके सामने लिखें कितना वक्त आप दिन में इस कोसने की प्रक्रिया में लगाते हैं। नंबर दो, इस नेगेटिव सेल्फ टॉक को किसी पॉजिटिव सेल्फ टॉक में रिप्लेस करिए, बदलिए। जैसे जैसे अगर जैसे अगर आप प्यार में धोखा खा चुके हैं किसी लड़की या किसी लड़के से, उसे सालों से कोस रहे, तो उसे शुक्रिया कहिए। कुछ पल जो उसके साथ आपने गुजारे, क्या वे सुनहरे नहीं थे? जिंदगी एक बार नहीं कई बार मौका देती है, किसी दूसरे मौके को खोजिए।
खुद को यकीन दिलाइए, again life will give you better chance. Boss को कोसते हैं, क्या बिना उसकी मर्जी के नौकरी मिलती है? खोजिए, शायद उसके पीछे पड़े रहने की वजह से आपने अपने काम को सतर्कता से करना सीख लिया। फिर जिंदगी में बॉस के सिवा और भी कई बेहतर चीजें हैं, उनके बारे में सोचिए। नंबर तीन, एक सूची बनाइए उन चीजों की जो आपको खुशी देती है। भटकना है तो उन खुशनुमा ख्यालों की गलियों में भटकिए, नकारात्मक गलियारों में नहीं। कभी तो जिंदगी में खुशनुमा पल आया होगा, उसमें खो जाइए, उसमें डूब जाइए, उस खुशनुमा पल को याद कीजिए और उसमें खोए रहिए। नकारात्मक गलियारों में नहीं भटकिए। नकारात्मक विचार हमेशा आदमी को गलत रास्ते पे लेके जाता है और जिंदगी में नीचे के तरफ लेके आता है, आगे नहीं बढ़ने देता। नंबर चार, आखिर में परिस्थितियों के भी आकलन करें। ऐसा भी हो सकता है कि जिसे आप कोस रहे हो वह उस वक्त ठीक हो। खुद को आईने के सामने खड़ा कीजिए। खुद का सटीक आकलन आपको सही दिशा में आगे बढ़ता बढ़ाता है। उस जगह खुद को रखकर देखिए, आपको पता चलेगा कि वो अभी ठीक है, वो अपने जगह पे ठीक था, गलतियां मेरी थी जिसकी वजह से मेरे से गलतियां हुई थी और उसने मुझे डांटा था या बोला था या मुझे टॉर्चर किया था। मित्रों, अपनी गलतियों को सुधार करके आगे बढ़ना ही बुद्धिमत्ता होती है और अपने गलतियों को सुधार करके ही जीवन में कुछ नया किया जा सकता है और कुछ नया सोचा जा सकता है। मित्रों, अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और एक लाइक ज़रूर करना, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। और फिर मैं आपसे अगले पार्ट को लेकर आऊँगा, पार्ट फोर, और तब तक के लिए धन्यवाद।